Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे गर्मियों की सब्जियों के बारे में जो हम गर्मी में खाते हैं। तो चलिए हम बात करेंगे उसके साइंटिफिक नाम एंड उसके फ़ायदे। सबसे पहले हम बात करेंगे भिंडी के बारे में। तो भिंडी को इंग्लिश में लेडीज़ फिंगर बोलते हैं और उसका साइंटिफिक नाम है एबिल मोस्चुस एस्कुलेंटस। तो चलिए अब हम जानेंगे उसको खाने से उसके फ़ायदे क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्किन के। तो जो चेहरे में हमारे दाग धब्बे होते हैं वो हमारा दूर करता है भिंडी खाने से। दूसरी, वो शारीरिक कमजोरी को दूर करता है। तीसरा, वो डायबिटीज़ मेलाइटस के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। वो उससे प्रोटीन भी मिलता है और पीलिया बुखार से काफ़ी ज़्यादा आराम देता है। चलिए अब हम भिंडी के बारे में जान चुके हैं। अब हम बात करेंगे baigan के बारे में। तो baigan को इंग्लिश में ब्रिंजल बोलते हैं और उसका साइंटिफिक नाम है सोलेनम मेलेंजिला। अब हम बात करेंगे baigan के फ़ायदे के बारे में। तो baigan के सबसे फर्स्ट फ़ायदा है कैंसर से लड़ने में वो मदद करता है और हार्ट के लिए काफ़ी लाभदायक होता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है और प्रेग्नेंट के दौरान उपयोगी होता है। अब हम baigan के बारे में बात कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे परमल के बारे में। तो parwar को इंग्लिश में बोलते हैं पॉइंटेड गर्ड और उसका साइंटिफिक नेम है त्रिकोसेंथिस डिओइका। अब हम बात करेंगे परवल के फ़ायदे के बारे में। तो सबसे पहला फ़ायदा है रक्त शोधक का काम करता है, ये ब्लड को साफ़ करने में मदद करता है। दूसरा, ये पीलिया को रोकने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है और ये स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसमें सबसे बड़ी बात है इसमें एंटीऑक्सीडेंट का गुण पाया जाता है। अब हम बात कर चुके हैं परवल के बारे में। अब हम बात करेंगे फूल गोभी के बारे में। तो फूल गोभी को इंग्लिश में बोलते हैं कॉलीफ्लावर और उसी का साइंटिफिक नेम है ब्रेसिका ओलेरेसिया। अब हम बात करेंगे फूल गोभी के फ़ायदे के बारे में। तो सबसे पहला इसका फ़ायदा है ऑक्सीडेटिव तनाव को ये रोकता है और पेट की बीमारियों को रोकने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है और ये सांस की समस्या को दूर करता है और ये हड्डियों को भी काफ़ी मजबूत करता है। आशा करती हूँ कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.